हाय दोस्तों, कैसे हो सब। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि दौड़ करने के बाद में हमारी डाइट क्या रहनी चाहिए। तो आज मैं नॉर्मल डाइट बताऊंगा जो कि हम सब अफोर्ड कर सकते हैं। जैसे कि महंगी जो डाइट होती है वो हर किसी के बस में नहीं होता, तो मैं आपको इजी बता रहा हूँ जो आप सब लोग मतलब उसे मार्केट से ख़रीद सकते हैं और आसानी से लॉन्ग टाइम तक आप उसे रूटीन में रख सकते हैं। तो सबसे पहले मॉर्निंग में हम जब 4 बजे या 4:30 बजे दौड़ करने के लिए जाते हैं तो फ्रेश होने के बाद में आप दौड़ कीजिए हमेशा, और दौड़ से पहले कुछ मत खाइए क्योंकि आर्मी भर्ती स्थल पे भी ऐसा ही होता है। मॉर्निंग में दौड़ होती है और दौड़ हमेशा आप एक टाइम कीजिए। मॉर्निंग में आप फुल दौड़ कीजिए, शाम को सिर्फ आप घूमने के लिए जाइए। तो डाइट के बारे में जो मैं आपको बता रहा था वो जो मैंने खुद आजमाया है वही डाइट आपको बता रहा हूँ, उसके अलावा कुछ नहीं बता रहा। डाइट भी ऐसी होगी जो मतलब अपने बजट में रहेगी। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें दौड़ करके आने के बाद में जो घर पे जो हम चने और सोयाबीन, चने मैं आपको दिखा देता हूँ। चने होने चाहिए, काबुली चने नहीं होने चाहिए, काबुली चने नहीं, ये जो काले चने जो कि हर किसी के घर पे मिल सकते हैं, ये बिल्कुल काले चने आप देख रहे होंगे, यही काले चने हमें भिगोने हैं। ये आप 25 ग्राम से स्टार्ट कीजिए और 50 ग्राम से ज़्यादा आप कभी मत भिगोइए। 25 ग्राम आपको चने लेने हैं और इनके साथ में आपको 10 बीज सोयाबीन के, मैं आपको दिखा देता हूँ सोयाबीन के बीज, ये सोयाबीन के बीज हैं। ये 10 बीज आप गिन के पानी में डाल दीजिए क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन वगैरह होते हैं जो। और इनके बारे में आपको बता देता हूँ, कुछ लड़के बोलते हैं कि जितने चने खाओगे उतनी ज़्यादा ताकत होगी, ऐसा कुछ नहीं है। आप एक सपोज कीजिए एक टंकी है पानी की, आपने उसमें पानी भरा, पानी आपने भरते भरते टंकी भर जानी है तो उसके बाद में पानी अपने आप जो अपन ऊपर से होल रखते हैं उससे बाहर चला जाता है। वैसा ही शरीर पे लागू होता है नियम, शरीर को जितनी एनर्जी चाहिए उतना ही खाना चाहिए। एक अंडे की जगह आप 10 अंडे खा रहे हैं तो शरीर को अगर 2 अंडों की ही आवश्यकता है तो वो 2 अंडे ही लेगा, बाकी 8 अंडे हैं वो आपके वेस्ट गए। तो ज़्यादा खाने से कुछ नहीं होता, एक लिमिट होनी चाहिए, एक मतलब खाने की भी एक लिमिट होनी चाहिए। ज़्यादा प्रोटीन भी किसी काम के नहीं है, शरीर को जितने चाहिए वो उतने लेगा और फालतू बाहर कर देगा। चने के बाद में चना और आपको सोयाबीन के बीज बताइए, आपको इन्हें एक एक करके खाना है, मतलब इधर उधर टहलते रहना और एक एक दाने के साथ में आपको खाना है। इसके बाद में आती है बारी दूध की। तो दूध हो सके तो आप कच्चा दूध पीजिए। कच्चा दूध आपको तभी पीना है जब गाय के थन से निकलने के बाद में दूध को ज़्यादा वक्त ना हुआ हो, यानी कि आप मान सकते हैं कि 5 से 10 मिनट के बीच में आप पी लीजिए। वो 10 मिनट के बाद अगर दूध आपको मिलता है तो आप उसे गर्म कीजिए, गर्म करके ठंडा करके फिर दूध पीजिए आप।
और दूध पीने के बाद में आप दूध पीने से पहले कभी शूज़ मत उतारना, दूध पीना है उसके बाद ही शूज़ उतारने हैं, ये एक नियम बना के चलिए। दो चीज़ें हो गई, चना, सोयाबीन के बीज, ये खाने के बाद में आपको दूध पीना है। दूध पीने के बाद में आप अपने शूज़ उतारिए। और अगर आप नॉन वेज या अंडे वगैरह खाते हैं, मांसाहारी हैं, तो आप 2 अंडे लीजिए, 2 अंडे का आप आमलेट बनाइए, आमलेट बना के आप खाइए। आमलेट खाने के बाद में आमलेट 1 या 2 अंडे का ही हो सके तो 1 अंडे का ही लीजिए, साथ में 2 ब्रेड। उसके बाद में आमलेट खाने के बाद में आपको दलिया जो होता है, घर पे किसी को परेशान मत कीजिए, दलिया आप भी बना सकते हैं, बहुत ईजीली बनता है। दलिया आप बना लीजिए और गर्म दूध के साथ में आप थोड़ा सा दलिया खाइए, ऐसे नहीं कि पहले दिन ही आपने भर के खा लिया। एक कटोरी लीजिए, कटोरी में रखिए कि आधा कटोरी से कम ही मुझे बनाना है दलिया, आधा कटोरी भी बहुत ज़्यादा बनता है। आप आधा कटोरी से थोड़ा कम दलिया बनाइए और गर्म दूध के साथ वो खाइए। उसके बाद में 10 बजे तक आप कुछ मत खाइए, आप इधर उधर घूमिए, आपको पढ़ना है पढ़िए, नहाना धोना है वो कीजिए, सब कुछ। 10 बजे आपको दही के अंदर 2 रोटी, दही के साथ 2 रोटी या 1 रोटी आप खाइए। 10 बजे दही या दही के साथ इनमें से 2 रोटी खाइए। और हाँ, जो शाकाहारी हैं वो अनार, एक अनार और एक सेब आमलेट की जगह यूज कर सकते हैं। एक अनार और एक सेब आप यूज कर सकते हैं आमलेट की जगह, अगर आप शाकाहारी हैं तो। और उसके बाद में आप नहाइए धोइए, 10 बजे आपका दही और 2 रोटी हो जाती है। उसके बाद में 1 बजे फिक्स, 1 या 1:30 बजे आप फिक्स रखिए, आपको खाना खाना है। खाने में आपको छाछ और हरी सब्जी और चपाती, जितना आप खा सको, मतलब आपको लगता है कि आपको 6 रोटी खानी है, 6 चपाती खानी है, 7 चपाती खानी है, जितना दबा के आपको खाना है खाइए, आप पेट भर के खाइए। और हमेशा खाते वक्त आप ज़मीन पे बैठिए, आलती पालती मार के बैठिए और फिर खाना खाइए। जितना दबा के खा सकते हैं दोपहर में खाइए। उसके बाद में खाना खाने के बाद में अगर आप रेगुलर आपको दौड़ सुधारनी है तो उसके बाद में आप आधे घंटे तक पानी मत पीजिए, प्यास बहुत लगेगी, पानी मत पीजिए, आधे घंटे बाद ही पानी पीजिए। एक घूंट पानी पी सकते हैं आप कुल्ला करते वक्त। उसके बाद में आप सो जाइए। सोने के बाद में जब आप शाम को उठें तो इधर उधर घूमिए, चाय पीनी है आपको चाय पीजिए, जिसको कॉफ़ी पीनी है कॉफ़ी पीजिए। कॉफ़ी अगर आप पीते हैं तो ब्लैक कॉफ़ी पीजिए। और उसके बाद में नाइट में आप शाम को घूमने जाया करें, दौड़ मत कीजिए आप शाम को। जो बोलते हैं कि सुबह और शाम दोनों वक्त दौड़ करनी चाहिए, वो अच्छा नहीं है। आप सिर्फ मॉर्निंग में दौड़ कीजिए, इवनिंग में आप घूमने के लिए जा सकते हैं। जैसे आपका खेत है, फार्म हाउस है, तो आप वहाँ पे जाके टहलिए, आप घूम सकते हैं। घूमने के लिए आप निकलिए, 1-2 किलोमीटर आप घूम के आ जाइए। घर आते ही आपको हल्का खाना खाना है, याद रखिए। दाल चावल आप ले सकते हैं, खिचड़ी ले सकते हैं। हैवी खाना नाइट में मत खाइए, आप बिल्कुल हल्का खाना खाइए। और ये खाना खाने के बाद में आपको 1 घंटा या 2 घंटा फिक्स है, आपको टीवी देखना है देखिए, आपको पढ़ना है पढ़िए। 9 या 9:30 बजे से पहले आपको सोना ही है।
अगर आप एक अच्छे रनर बनना चाहते हैं, अपनी दौड़ सुधारना चाहते हैं, तो आपको सोना पड़ेगा 9 या 9:30 से पहले ही। और दोस्तों ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ये इजीली आप यूज़ में ले सकते हैं। अब चने में ऐसा क्या है कि चना ही क्यों ले? चने के अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, फाइबर होता है, कैल्शियम होता है, मिनरल्स होते हैं और दूसरे मिनरल्स भी बहुत से होते हैं इसमें। चना खाने से क्या होता है, आप चना किस प्रकार भिगोएंगे? चने को आप बिल्कुल साफ कीजिए पहले, पीने के पानी में आप उसे भिगोइए नाइट में। पानी पीजिए। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आप पानी पीजिए, और अगर आप उसमें आप शहद मिला के भी वो पानी पी सकते हैं। उसके बाद में चने चबा के खाइए। अगर आप मधुमेह रोग है आपको तो आप सिर्फ पानी पीजिए। मधुमेह रोग में भी ये बहुत बढ़िया होता है, इससे वजन कम होता है। लेकिन अगर आपको मधुमेह है तो आप शहद मत मिलाइए उसमें। और जो नेक्स्ट आगे के होंगे, इससे होगा ये कि चने खाने से एक तो आपकी कब्ज़ दूर रहेगी और आपका स्टेमिना बढ़ेगा। ये चीज़ें ऐसी है, वरदान है और बिल्कुल इजीली हम ले सकते हैं। इनके अलावा लोग कुछ बोलते हैं कि आप अखरोट खाइए, किशमिश खाइए, ये खाइए, वो खाइए। इन सब का खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। दोस्तों 1-2 दिन आपको जब डाइट आप चेंज करेंगे, कल से ही आप ये रूटीन में लेते हैं ये सारी चीज़ें जो इजीली आपको मिल सकती है, कल से लेंगे तो आपको 1-2 दिन लगेगा यार बहुत ज़्यादा खा लिया ये वो। लेकिन देखो, अगर आपको दौड़ सुधारनी है तो शरीर में जान होनी चाहिए। अगर आपको कच्चा दूध अच्छा नहीं लगता और आपको इजीली कच्चा दूध मिल रहा है तो आप कच्चा दूध पीने की प्रैक्टिस कीजिए। 1 या 2 दिन में आप कच्चा दूध पी सकते हैं। और हाँ, दूध के साथ, कच्चे दूध के साथ गाय का दूध होना चाहिए। भैंस के दूध में फैट बहुत ज़्यादा होता है। और घी आप 1 चम्मच से ज़्यादा मत खाइए। ज़्यादा घी खाने से ताकत ज़रूर होगी लेकिन आपका सांस उठेगा दौड़ते वक्त। हमेशा याद रखिए, घी आप 1 चम्मच से ज़्यादा कभी मत खाइए, उससे आपका सांस बहुत जल्दी उठने लग जाएगा दौड़ते वक्त। और जो आपको मैंने देसी अंडे का भी आपने नाम सुना होगा। देसी अंडा गाँव में इजीली मिल जाता है, सिटी का मुझे पता नहीं, वहाँ पे भी इजीली मिल जाता है, लेकिन कुछ बनावटीपन ज़्यादा रहता है वहाँ के अंडों में। तो आपको अगर देसी अंडा लेना है तो आप सप्ताह में सिर्फ एक अंडा लीजिए। आप तय कर लीजिए कि मुझे बुधवार को अंडा पीना है, तो आप बुधवार को कच्चे दूध में अंडे को फोड़ के डालिए, उसे अच्छे से हिलाइए, फिर पीजिए आप। आगे के वीडियोस में हाइट के टिप्स हैं, ये सब है, इन पे एक्सपर्ट की राय के बाद में मैं आपको बताऊंगा। मैंने बहुत से कमेंट में पढ़ा है जिन्होंने पूछा है हाइट के बारे में। और जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें जो हाई लेवल के जो है, जैसे अखरोट है, किशमिश है, बादाम है, इन चीज़ों का हमें कब यूज करना चाहिए ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। लेकिन ये जो हाई लेवल की चीज़ें हैं ये भी उतना ही काम करती है जितना मैंने आपको ये रूटीन बताया है।
आपकी अगर डाइट इस प्रकार होगी तो आप 15 दिन में अपना टाइम चेक कीजिएगा, आपको अपना टाइम बिल्कुल चेंज मिलेगा। मैंने ये खुद पे आजमाया है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और चना हर घर में मिलता है, सोयाबीन 20 रुपये में आपको 250 ग्राम मिल जाएंगे, चना मिल जाएगा आपको। अंडे आप फार्मी अंडे यूज़ में ले सकते हैं आमलेट में, सेब अनार मिलते हैं, दही छाछ, हरी सब्जी मिलती है, तो ये सब आप इजीली ले सकते हैं। और अगर मैं बोल दूं अभी आपको किशमिश लाइए, अखरोट लाइए, तो वो थोड़ा कॉस्टली रहता है और हर कोई नहीं खरीद सकता वो, और घर वाले भी अलाउ नहीं करते। लेकिन इन चीज़ों के लिए घर वाले भी आपको मना नहीं। और हाँ, मेहनत कीजिए, ये सब खाने पीने के बाद में आप मेहनत ज़रूर कीजिए। और आपको भर्ती होना है अगर आर्मी में तो वक्त तो देना होगा, फालतू चीज़ों से ध्यान हटाइए। और एक बेहतरीन टिप्स है, जो युवा जो 18 की एज में आते हैं उसके बाद में गर्ल्स की तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, तो उसका बेस्ट सॉल्यूशन है आप अपना मुंडन करवा लीजिए। एक चोटी रखिए पीछे और यहाँ से बाल कट कर दीजिए, आपको अपने आप फीलिंग होगी नहीं मुझे उस तरफ अब मैं ध्यान नहीं दे सकता। बाल बिल्कुल आप मुंडन मत करवाइए, आप आर्मी कटिंग रखिए, बिल्कुल आर्मी के जैसे ही, और उधर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए। अगर आपको अपनी दौड़ पे कॉन्सेंट्रेट करना है, आपका माइंड उधर डाइवर्ट रहेगा, आप नाइट में लेट नाइट तक आप सो नहीं पाए, सोएंगे नहीं अच्छे से, मुझे पता है इन चीज़ों का। आप चाहे कमेंट बॉक्स में मुझे गालियाँ दें, लेकिन ये एक सत्य बात है, इसमें कोई झूठ नहीं है। आप अगर ड्रिंकर हैं, आजकल के युवा बहुत से ड्रिंक करते हैं, तो ड्रिंकर हैं आप और अब आपको लगता है कि नहीं एक बियर दो बियर तो मुझे पीनी ही है, तो आप उसके लिए भी सप्ताह के अंदर एक टाइमिंग बनाइए कि सप्ताह में 7 दिन होते हैं, संडे को मुझे ऑफ करना है, सैटरडे नाइट आप एक बियर पीजिए अगर आपको पीनी है, बहुत ज़्यादा आपको आदत है तो। और ड्रिंक करके आप देखते हैं कि मैं दौड़ लूँगा, नशा करके मैं दौड़ सकता हूँ, ये वो, ये सब फालतू बातें हैं। और अभी मैंने एक एक्सपर्ट मुझे जो मिले थे रनिंग में, धावक हैं अच्छे, उन्होंने मुझे सलाह दी थी, एक मेडिसिन आती है, मेडिसिन तो नहीं बोल सकते उसे, आयुर्वेदिक ही है, ऑयली है, तेल है वो। अब किस चीज़ का है क्या है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि अभी मैं खुद पे एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ। मैं खुद में लेके आया हूँ मार्केट से ख़रीद के, इजीली मेडिकल पे मिल जाते हैं, बड़े बुजुर्ग युवा लेडीज़ वगैरह सब यूज़ करते हैं इसे। और ये लीगल है, मतलब हेल्थ के लिए अच्छा टॉनिक है, ये खाने के जैसा ही है। तो उन्होंने मुझे इसके लिए रिकमेंड किया, तो मैं मार्केट से लेके आया हूँ, अभी मैं खा रहा हूँ। लेकिन उसका असर क्या होता है, अभी मुझे 10 दिन हुए हैं, कुछ कुछ महसूस होने लगा है कि हाँ उसमें कुछ तो बात है। तो उससे क्या है, अपना सांस है ये नहीं भरेगी, पैरों में दर्द नहीं होता। तो मैं 15 दिन और यूज़ करूँगा, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या है, उसका लिंक भी आपको सेंड करूँगा, आप ऑनलाइन भी उसे ख़रीद सकते हैं, ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, 100 रुपये का मार्केट में मिलता है ईजीली। तो आप इस डाइट पे ध्यान दीजिए, और अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया था वो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और आगे अगर 1 लाख सब्सक्राइबर मेरे होते हैं बहुत से हो गए, लेकिन बहुत अभी 1 लाख बहुत थोड़े दूर हैं। 1 लाख होने के बाद में मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए आपकी समस्याएं सुनूंगा और आपको उन पर एडवाइस दूंगा। मेरे साथ एक्सपर्ट्स भी होंगे, क्योंकि मैं अपने फार्म हाउस पे रहता हूँ। यहाँ से मैं मिलने भी जाता हूँ सबसे, इनके बारे में बातें भी करता हूँ। आगे चलकर जो भी दिक्कत रनिंग में आती है उनकी तह तक मैं जाऊँगा। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के बटन पर दबाइए और फ्री में आर्मी टिप्स पाने के लिए घंटे के निशान को दबाइए। जी हाँ, ये बिल्कुल फ्री है। जय हिंद, जय।